दोस्तों, मैं हूं राजेश, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Adpro Tech में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि आज Supreme Court में इसका hearing है graphite india limited के ऊपर। तो पहले मैं आपको इसका रिकैप बता दूं कि आज क्या होने वाला है। जैसा कि आप जानते होंगे कि कुछ महीने पहले HEG और graphite india को Supreme Court ने अलाउ किया था कि वो नीडल कोक इंपोर्ट कर सकते हैं। कुछ समय पहले बेंगलुरु का जो graphite india प्लांट है उसके बारे में आपने न्यूज़ में सुना होगा कि वहाँ पे पॉल्यूशन के कारण कुछ प्रॉब्लम आ रही है। कुछ जो लोकल लोगों ने उस पर कंसर्न जताया था कि बहुत पॉल्यूशन हो रही है graphite india कंपनी से। तो इस पर Supreme Court ने 9 अक्टूबर को जो अपना जजमेंट दिया था उस समय उन्होंने पूछा था कि क्यों ना graphite india का जो लाइसेंस दिया गया है नीडल कोक इंपोर्ट करने का उसे कैंसिल कर दिया जाए। तो इस पर graphite india ने बहुत जल्दीबाजी में वही अनाउंसमेंट किया था कि वो मेंटेनेंस वर्क के लिए वो नवंबर तक वो अपने फैक्ट्री को बंद कर देंगे, बेंगलोर प्लांट को बंद कर देंगे। बाद में उन्होंने Supreme Court से कुछ और समय मांगा था जिससे कि वो अपने Supreme Court के नोटिस का जवाब दे सकें। Supreme Court ने पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को कहा था कि एक डिटेल रिपोर्ट इस पर सबमिट करें कि जो graphite india है जो कि पॉल्यूशन नॉर्म्स को फॉलो कर रहे हैं या नहीं। और आज इस पर Supreme Court में इसका hearing है कि graphite india ने जो रिप्लाई सबमिट किया है और पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने रिप्लाई जो सबमिट किया है, डिटेल रिपोर्ट जो सबमिट किया है, उस पर आज hearing होगा। और अगर इसमें Supreme Court अगर सेटिस्फाइड नहीं होती है तो इस पर कुछ पनिशमेंट दिया जा सकता है, graphite india को कुछ पनिशमेंट दिया जा सकता है। तो देखिए आज का जो hearing होगा इसमें क्या क्या पॉइंट्स है जो कि इसमें देखने लायक है। तो जैसा कि बहुत सारे कंपनियों ने, बहुत सारे एनालिस्ट ने कहा है कि अगर बेंगलोर प्लांट को सिर्फ बंद किया जाता है तो उससे graphite india ज़्यादा सफ़र नहीं करेगी, क्योंकि उनके जो दूसरे प्लांट हैं वो अपने बेंगलोर प्लांट का सारा काम दूसरे प्लांट में शिफ्ट कर देगी और इससे उसके कंपनी के प्रॉफिट पे ज़्यादा ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आएगा। लेकिन अगर रिसेंट Supreme Court का रिसेंट ऑर्डर अगर आप देखें तो रिसेंट Supreme Court इस पर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है कि जो उन कंपनियों पर जो पॉल्यूशन नॉर्म्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो हो सकता है कि वो सिर्फ क्लोज करने का, हो सकता है सिर्फ बेंगलोर प्लांट को क्लोज करने के लिए ना कहें बल्कि साथ में कुछ पनिशमेंट भी दें। हो सकता है कि नीडल कोक इंपोर्ट पर भी बैन लगा दें। अगर ऐसा होता है तो प्लांट का जो सारे ऐसा होता है तो graphite india का जो रिमेनिंग प्लांट है उस पर भी इसका इम्पैक्ट आएगा, क्योंकि नीडल कोक है जो कि उनका क्रिटिकल रॉ मटेरियल है। अगर इस तरह से अगर Supreme Court बैन लगाती है तो इसके share price पे बहुत ही इम्पैक्ट आएगा और share price बहुत ही नीचे गिरेगा। तो अच्छा तो ये होगा कि अगर अभी आप बेटर ये होगा कि आप HEG में मूव कर जाएं, क्योंकि HEG में पॉल्यूशन का कोई इशूज़ नहीं है। और अगर जजमेंट है जो कि graphite india के फेवर में आता है तो इसका share price बहुत ही ऊपर जाएगा। हो सकता है कि अपर सर्किट को भी ये हिट करे और ये भी हो सकता है कि Supreme Court इस पर ज़्यादा जजमेंट ना दे, इसका हियरिंग को पोस्टपोन कर दे, कुछ और हियरिंग का डेट भी अनाउंस कर दे, वो भी graphite india के लिए पॉजिटिव ही होगा। जैसे ही Supreme Court का इस पर जजमेंट आता है, मैं आपको जल्दी से एक न्यू वीडियो के थ्रू मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अगर आप चाहते हैं कि अपडेट आपको जल्द से जल्द मिले, जिससे कि आप अपने share price पे अपना जो भी इम्पैक्ट आएगा उससे पहले आप डिसीजन ले सकें, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, और साथ में इस बेल आइकन को भी क्लिक करें जिससे कि आपको आने वाला अपडेट जल्दी से जल्द मिल सके, जल्द से जल्द मिल सके। धन्यवाद, जय हिंद।
दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा सपोर्ट है। नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए।